पाइथन की हमारी क्लास में हम आउटपुट के बारे में पढ़ रहे हैं। तो आउटपुट स्टेटमेंट में हमने बताया था कि किस पर्टिकुलर करेक्टर कैसे आउटपुट करेंगे। अब बात करेंगे कि हम किसी वेरिएबल्स को कैसे आउटपुट करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा a comma b equal to ऐसे ही टू कॉमा फोर कर दिया। तो ये क्या होगा, जो ए पे टू स्टोर होगा, क्योंकि सीक्वेंस से जिस सीक्वेंस हमने यहाँ पे लिखा है उसी सीक्वेंस से स्टोर भी होगा। तो ए के ऊपर टू एंड बी के ऊपर फोर स्टोर होगा। तो अगर मैं करता हूँ यहाँ पे कि प्रिंट ए, तो ये देखेंगे टू प्रिंट होगा। एक बार इसको रन करके देख सकते हैं। यहाँ अच्छा, यहाँ पे डॉट हो गया था, कॉमा, यहाँ देखिए टू प्रिंट हुआ। उसी में मैं लिखूं प्रिंट कॉमा में ए कॉमा बी, तो आप देखेंगे टू और फोर थोड़ा सा स्पेस के साथ प्रिंट होगा आपका, थोड़ा सा स्पेस के साथ प्रिंट होगा। लेकिन इसी में मुझे यहाँ पे लिखना है प्रिंट, प्रिंट में मैंने ए कॉमा बी कॉमा और यहाँ पे हमने लिखा एस ए पी। अब एस ए पी से सितंबर मत समझिएगा, एस ए पी का मतलब हुआ सेपरेटर, और किस सेपरेटर से मुझे चाहिए तो जैसे कॉमा से चाहिए। तो रन करेंगे तो यहाँ आपका टू कॉमा फोर आएगा। मान लीजिए मुझे इसके बीच में एंड का चाहिए सेपरेशन, तो अब मैं इसको करूँगा तो टू एंड फोर आप देखेंगे। तो सेपरेशंस के लिए इस एस ए पी का इस्तेमाल हम करते हैं। इसके बीच में जो भी सेपरेशन चाहिए वो सेपरेशन आप ले सकते हैं। तो वेरिएबल को इस तरह से हम इसका आउटपुट करते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कि किसी ऑब्जेक्ट को कैसे करें। जैसे हम यहाँ पे लिख दिए first F S T first first equal to, और हमने स्क्वायर ब्रैकेट में दे दिया टेन, इसके बाद यहाँ पे ए कैपिटल लेटर में, फिर कॉमा यहाँ पे लिख दिया I P T. तो यहाँ पे हम प्रिंट प्रिंट में फर्स्ट कर देते हैं। अब देखिए प्रिंट करते हैं ये एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, आ, यहाँ पे मान लीजिए एस टी कर देते हैं, फर्स्ट हटा देते हैं वन, और नंबर इसके साथ था इसलिए ऐसी प्रॉब्लम हो रही थी। अब इसको प्रिंट करते हैं तो देखिए ये पूरा का पूरा प्रिंट हुआ। ये ऑब्जेक्ट में होता है पूरा का पूरा प्रिंट। या फिर मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे लिखा एक और कि d equal to, और हमने इसको कर्ली ब्रैकेट में डाल दिया, कर्ली ब्रैकेट में हमने डाल दिया one comma two comma three comma five, इस तरह से नंबर्स डाल दिए, या फिर कोई टेक्स्ट भी इसके अंदर डाल सकते हैं। अब मैं करता हूँ प्रिंट, और प्रिंट में देता हूँ d, तो क्या प्रिंट होगा, ये देखिए पूरा हो गया प्रिंट। इस तरह के कर्ली ब्रैकेट में एक लिस्ट ऑफ एरे को भी हम प्रिंट कर सकते हैं जो हमने प्रिंट यूज किया हुआ है। अब बात करते हैं क्या हम टेक्स्ट और वेरिएबल को एक साथ कर सकते हैं प्रिंट। जैसे मान लीजिए कि a equal to twenty है और मुझे ट्वेंटी और कुछ टेक्स्ट को पे करना प्रिंट करना है, तो मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंट, और प्रिंट में हम यहाँ देते हैं a, क्योंकि हमें, और इन इन्वर्टेड कॉमा दे देते हैं is even number, या कुछ भी देना चाहे दे सकते हैं। तो आप देखेंगे कि ट्वेंटी is even number करके आपको यहाँ पास आएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने क्या किया, हम जैसे दो वेरिएबल यूज करते हैं ऐसे हमने a comma b के जगह पे मैंने अपना टेक्स्ट लिख दिया। तो इस तरह से टेक्स्ट आप लिख सकते हैं। लेकिन अगर बीच में लिखना हुआ तो जैसे हम कर दें कि the number twenty is even number, तब क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम प्रिंट का कमांड लगाते हैं। प्रिंट के कमांड में यहाँ पे देते हैं कि the number, अब यहाँ पे कॉमा देंगे, फिर फिर यहाँ पे हम ए को लिखेंगे और फिर यहाँ पे देंगे इज, या स्पेस दे दीजिएगा वरना सट जाएगा, is even number, is even number. अब मैं इसको यहाँ से प्ले करूं तो आप देख सकते हैं कि the number twenty is even number. तो दो वेरिएबल को बीच में हम कुछ इस तरह से टाइप करेंगे प्रिंट के कमांड में। अब बात करते हैं हम कि प्रिंट को फॉर्मेटेड प्रिंट, अब हम बात करते हैं कि किसी ऑब्जेक्ट को फॉर्मेटेड ऑब्जेक्ट कैसे प्रिंट करेंगे। जैसे कि x इक्वल टू टेन है। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं कि प्रिंट, और प्रिंट में हम लिख देते हैं कि वैल्यू, और यहाँ पे परसेंट के सिंबल, और यहाँ पे आई दे देते हैं, और यहाँ पे कॉमा, वापस परसेंट और डी कर देते हैं, एक्स है ना हमारा, एक्स कर देते हैं, यस। बट ये गलत है, आ, यहाँ पे मुझे शायद स्पेस देना होगा और यहाँ भी स्पेस देना होगा। ये परसेंट का जो सिंबल है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। अच्छा, इस परसेंट के सिंबल को मैं हटा देता हूँ, तब प्रिंट करता हूँ, तब क्या होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि परसेंट I ten show कर रहा है, वैल्यूज जो है वो शो नहीं, वैल्यूज भी शो किया पूरा का पूरा, बट यहाँ पे वैल्यू टेन शो होना चाहिए। अच्छा, दूसरा एग्जांपल देखते हैं, शायद उसमें हो। हमने लिया x comma y equal to ten comma fifteen और मैं यहाँ पे प्रिंट का कमांड लगाया। प्रिंट के कमांड में हमने यहाँ पे लिखा, यहाँ पे single quote x equal to percentage I, फिर स्पेस दिया और y equal to किया percentage d, d for double, और फिर यहाँ पे मैं परसेंट का सिंबल के अंदर x comma y कर देते हैं, तो तब ये वर्क करेगा। तो यहाँ देखिए टेन हो गया और यहाँ हो गया है, तो d हो गया आपका डबल में और ए आई हो गया इंटीजर में। अब बात आती है कि फिर ऊपर वर्क नहीं किया क्योंकि हमने यहाँ पे डबल कोटेशन यूज कर रखा था। अगर हम यहाँ पे सिंगल कोटेशन यूज करते और फिर यहाँ पे परसेंट का सिंबल देते तो I think work कर लेता। उसके बाद इसमें आगे बढ़ते, अब जैसे कि इसमें जो है एक चीज़ और कर सकते हैं, हम यहाँ पे n equal to करते हैं लिंडा, यहाँ पे मान लीजिए इन्वर्टर कोमा में मैंने पूजा लिख दिया n में, और फिर यहाँ पे करते हैं प्रिंट, प्रिंट के साथ हम यहाँ पे लिखते हैं इन्वर्टर कोमा में हाई और परसेंट का सिंबल देते हैं और यहाँ पे देते हैं एस, एस फॉर स्ट्रिंग।
यहाँ पे परसेंट और फिर एन करते हैं। अच्छा, यहाँ वर्क इसलिए नहीं किया क्योंकि हमने कॉमा दे दिया था, हमें कॉमा नहीं देना है, मैं भूल गया था। यहाँ पे इस तरह से लिखोगे तो आपका पूजा स्ट्रिंग में होगा, मतलब स्ट्रिंग होते हुए यहाँ पे हाय पूजा लिखा हुआ आया क्योंकि ये स्ट्रिंग है, तो स्ट्रिंग में कन्वर्ट होके आपको दिखाएगा। अगर कोई टेक्स्ट भी आपने डाल, नंबर भी डाला तो टेक्स्ट में कन्वर्ट होके आपके सामने दिखाएगा। अब जैसे कि यहाँ पे एक और कमांड लगाना चाहूँ मैं कि मैं लिखता हूँ प्रिंट, और प्रिंट में मैंने दिया यहाँ पे सिंगल कोट हाई, और यहाँ पे ब्रैकेट में परसेंटेज टू जीरो एस, फिर ब्रैकेट क्लोज किया और उसके बाद मैंने यहाँ पे परसेंट का सिंबल देके एन कर दिया, एन फॉर लिंडा। अब देखिए क्या होगा। अब देखिए हाई, यहाँ पे हाई हो गया था हाई, इसके बाद इसने ब्रैकेट ओपन किया और इसके बीच में बीस स्पेस का गैप दिया, क्योंकि यहाँ पे बीस स्पेस था इसलिए इसने बीस स्पेस का गैप दिया। तो एस जो होता है स्पेस का डिनोट होता है, स्पेस होता है आपका, तो इसने बीस स्पेस का गैप दिया और यहाँ पे आपको दे दे दिए। अगर इसी को हम माइनस कर देते हैं तो ये आपका उतना स्पेस को घटा देता है, अगर प्लस में है तो बढ़ा देगा, अगर माइनस में है तो घटा देगा। ये आपका सिंपल से काम होता है। अब चलिए इसमें एक चीज़ और देखते हैं। मैं यहाँ लिखता हूँ कि प्रिंट प्रिंट में सिंगल कोट के अंदर मैं लिखा हाई और यहाँ हमने परसेंटेज सी दिया, फिर कॉमा अगेन परसेंटेज सी दिया और फिर इसको क्लोज करके आगे करते हैं, फिर परसेंटेज और यहाँ पे एन कर देते हैं। एन मतलब कि जो हमारा ए एन पूजा है वो हो गया। अब क्या होगा, अब देखिए, सॉरी ये हैश हो गया, मुझे यहाँ परसेंट देना था। अब यहाँ पे इसको ओके करते हैं, बट ये शो नहीं किया। Print hi percentage C percentage C comma comma single खत्म हुआ, फिर परसेंटेज के साथ हमने नेम देना था। तो इसमें आपका जो है ना कि अलग चीज़ सोना शो होता, बट शायद लग रहा है कि फॉरवर्ड नहीं कर रहा है, एक पुराना कोड है शायद इस कारण से फॉरवर्ड नहीं कर रहा है। तो इस तरह से इसका यूज हम अपने office के अंदर में अच्छे तरीके से करते हैं। तो जो फ्लॉट है, अगर अब यहाँ पे एक चीज़ और एक चीज़ और यहाँ पे देख लेते हैं।
कि मैंने यहाँ पे कमांड दिया प्रिंट, प्रिंट में मैंने यहाँ पे एक वैल्यू ले लेता हूँ पहले। मान लीजिए मैंने यहाँ पे ले लिया k equal to, यहाँ देता हूँ वन टू थ्री पॉइंट और यहाँ पे एक बड़ा सा पॉइंटर नंबर दे देता हूँ। बट अगर प्रिंट के करते हैं तो क्या लग रहा है, पूरा प्रिंट होगा। ओ, ये देखिए यहाँ पूरा प्रिंट हो रहा है। लेकिन प्रिंट करते समय हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि प्रिंट इन्वर्टर कॉमा में यहाँ पे लगाते हैं कि the value is, अब यहाँ पे सेमी कॉलन देते हैं और यहाँ हम परसेंटेज के साथ एफ देते हैं, एफ मतलब फ्लॉट, और फिर यहाँ स्पेस देके एन परसेंट और जो हमारा के है के को लिखते हैं, ब्रैकेट को क्लोज कर देते हैं। अब देखते हैं क्या शो होता है हमारा, ये देखिए तो यहाँ पे फ्लॉट हो गया। देखिए यहाँ पे कितना बड़ा हमारा डेसिमल प्लेसेस थे, ये फ्लॉट का जो हमारा फाइव डेसिमल प्लेसेस होता है, six sorry six decimal place रह गया, बाकी को इसने रिमूव कर दिया। तो फ्लॉट में हमने इसको कन्वर्ट कर दिया। लेकिन अगर हम इसी में इसी में अगर हम यहाँ पे ऊपर हम देते हैं कॉपी पेस्ट, यहाँ देते हैं टू एफ की जगह पे eight point two eight point two करके एफ कर दिया। अब क्या होगा देखिए, अब यहाँ पे जस्ट दो डेसिमल प्लेसेस शो हुआ। अच्छा, क्या एट पॉइंट टू लगाना जरूरी है? यहाँ पे मान लीजिए वन पॉइंट टू लगा देंगे तब क्या होगा, तो यहाँ पे सिर्फ तो फिर भी दो डिजिट ही दिखेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक फॉर्मेट, मतलब यहाँ पे एक फॉर्मेट हो गया कि भाई इस फॉर्मेट में हमें शो करनी है अपनी वैल्यू को, तो इसलिए इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं। तो ये रहा हमारा आउटपुट मेथड, हमने बताया किस तरह से आउटपुट में हम वर्क करते हैं। अगली क्लास अगली क्लासेस में हम बात करेंगे इनपुट्स के बारे में कि इनपुट का क्या रोल है, ये हमारी अगली क्लास होगी।
Recording stopped.